आसनसोल के कुमारपुर इलाके की रहने वाली कल्याणी बावरी बीते सोमवार को एक सड़क हादसे का शिकार हो गई थी। बताया जा रहा है कि वह रोज की तरह लोगों के घरों में काम करने के लिए अपने घर से निकली थी, लेकिन भगत सिंह मोड़ पर वह एक हादसे का शिकार हो गई थी। बताया जा रहा है कि उनको पुलिस की एक जीप ने टक्कर मार दी थी। दुर्घटना के बाद उनको आसनसोल जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन उनकी हालत बिगड़ने पर उनको दुर्गापुर के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उन्होंने आज दम तोड़ दिया। इसके बाद नाराज परिजनों ने आज भगत सिंह मोड़ अवरुद्ध कर दिया। इस बारे में कल्याणी बावरी की भतीजी दिया बावरी का कहना है कि रोज की तरह उनकी चाची लोगों के घरों में काम करने के लिए सोमवार को भी निकली थी। सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास वह दुर्घटना का शिकार हुई। उन्होंने बताया कि रोज वह लोगों के घरों में काम करके ढाई बजे तक वापस घर आ जाती थी, लेकिन उस दिन चार बजने के बाद भी वह वापस नहीं आई तो उनके परिजनों ने उनकी तलाश शुरू कर दी। जब भगत सिंह मोड़ पर उनकी तलाश की जा रही थी तो पता चला कि वह हादसे का शिकार हुई है। दिया बावरी का कहना है कि जब उन्होंने ट्रैफिक पुलिस से पूछा तो उन्होंने कहा कि एक हादसा हुआ था और हादसे की शिकार महिला को आसनसोल जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जब लोग आसनसोल जिला अस्पताल आए तो देखा कि उनका कोई इलाज नहीं हो रहा है, उनको बस लाइन लगाकर रख दिया गया है। उनका कहना था कि कल्याणी के सर पर गंभीर चोटें आई थी, लेकिन कोई इलाज नहीं किया जा रहा था। हालत बिगड़ने पर उनको दुर्गापुर के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां आज उनकी मौत हो गई। दिया बावरी ने कहा कि कल्याणी के दो छोटे-छोटे बच्चे हैं और अपने घर में वही एक कमाने वाली थी। उनकी मौत के बाद उनके बच्चे अनाथ हो गए हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस की तरफ से स्वीकार किया गया है कि उनके एक कांस्टेबल जीप चला रहे थे, जिस जीप ने कल्याणी को टक्कर मारी। उन्होंने उस कांस्टेबल को सस्पेंड करने और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने तथा कल्याणी के बच्चों को आर्थिक मुआवजे देने की मांग की। मुस्लिम समुदाय के पवित्र त्योहार ईद उल अजहा के मौके पर आज आसनसोल के GT Road के किनारे ईद की नमाज अदा की गई। इस मौके पर आसनसोल उत्तर के विधायक व राज्य के कानून व श्रम मंत्री मलय घटक हर साल की तरह इस साल भी यहां मौजूद रहे और उन्होंने सभी को ईद की मुबारकबाद दी। इस मौके पर मलय घटक ने कहा कि हर साल की तरह इस साल भी वह ईद के मुबारक मौके पर यहां मौजूद है। उन्होंने सभी को ईद की मुबारकबाद दी और कहा कि वह ऊपर वाले से दुआ करते हैं कि सभी के लिए ईद का यह त्यौहार खुशियां लेकर आए और सभी स्वस्थ रहे, समृद्ध रहे। उन्होंने कहा कि आसनसोल भाईचारे का शहर है और जिस तरह से हर त्यौहार को एक साथ मिलजुल कर मनाया जाता है, यह भी ठीक उसी प्रकार से मनाया जा रहा है।
उन्होंने ईदगाह कमेटी के लोगों, मुतवलियों सहित तमाम शहरवासियों को ईद की मुबारकबाद दी। वहीं आसनसोल ईदगाह वक्फ स्टेट के सचिव अब्दुल जलील ने सभी को ईद की मुबारकबाद दी और इस बात पर खुशी जाहिर की कि हर साल की तरह इस साल भी मंत्री मलय घटक उनके बीच आए हैं और सबको ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि मंत्री मलय घटक के रूप में एक ऐसा शख्स उन्हें मिला है जो उनके हर सुख दुख में उनके साथ खड़ा रहता है। उन्होंने इसके लिए मंत्री मलय घटक को धन्यवाद दिया।
যে নামাজ হয় আমাদের শহরে যারা নামাজ পড়েন তারা ঈদগাতে এসেই পড়েন বেশিরভাগ মানুষ, এবং আজকেও প্রচুর মানুষ এখানে এসেছিলেন, তারা ঈদের নামাজ পড়েছেন। আমি প্রতিবার উপস্থিত থাকি, এবারেও এসেছি। এবং এই যে ঈদগার যে মাতোয়ালি বা ঈদগার যে কমিটি আছে, এরা খুব সুন্দরভাবে নামাজের ব্যবস্থা করেন। এবং আমি ঈদ উপলক্ষে সমস্ত মানুষকে আমি শুভেচ্ছা জানাই। আসানসোলবাসীকে উদ্দেশ্যে বলি যে তারা সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন এবং আসানসোলের আরও উন্নতি হোক, এটাই আমাদের কামনা। ঠিক আছে।